जय Shri Krishna, welcome back to my new blog. आप सभी का मेरा चैनल Mp ki bahukavita में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बना रही हूँ चने की दाल की जो चूरी होती है मेरे यहाँ रखी हुई थी और चावल उसके ढोकले। आ, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं, healthy होते हैं। प्रोसेस ज़रूर होती है आपकी कि एक दिन पहले आपको उसको ओवरनाइट भिगोना होता है। तो बस मैं यहीं इन्हें अच्छे से वॉश कर लेती हूँ। जो भी डस्ट है, गंदा पानी है, उसे मैं यहाँ से निकाल दूँगी। तो चावल को और चने की दाल की चूरी को दोनों को मैंने अच्छे से पानी में धो लिया है दो से तीन बार, और उसका जब गंदा पानी निकल गया है तो उनको ओवरनाइट के लिए भिगा के रख दिए थे। और ये देखिए सुबह के समय मेरी दाल कितने अच्छे से फूली है। यहाँ मैंने मेथी दाने भी भिगो के रखे थे, ये इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ओवरनाइट रखने के बाद सुबह मैं इनको पीस लेती हूँ। तो ये मैंने मेरे मेथी के दाने ले लिए हैं जो ओवरनाइट भिगो के रखे थे। साथ ही चावल और चने की दाल की चूरी तीनों को मिक्स करके मैं यहाँ पर अच्छा महीन सा पेस्ट बना लेती हूँ। और पेस्ट बनाने के बाद इसको मैं एक पतीले में निकाल रही हूँ और पतीला थोड़ा बड़ा ही लिया है क्योंकि ये फूलेगा जब इसमें खमीर उठेगा। और यहाँ मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा दही। दही डाल के रखने के बाद इसमें मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छे से रेस्ट कर ले। जैसे मैंने सुबह पीस के रख दिया था तो फिर शाम को बनाने की तैयारी की थी। तो देखिए जब इसको पीस के मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया था तो कितना अच्छा खमीर उठा था। मैंने आपको दिखाया था, ये मेरा जो बर्तन है ये आधा था और फूल के खमीर उठ के देखिए पूरा फुल हो गया है। बहुत ही अच्छे से खमीर उठ गया था। इसके बाद जब मैं बना रही थी तो मैंने फ्लेवर के लिए, अच्छे टेस्ट के लिए मैंने इसमें अजवाइन, नमक, सौंफ, जीरा और थोड़ा सा गरम मसाला, शक्कर, मोयन सभी डाल के बढ़िया सा पेस्ट बनाया। और एक बार के मैं इडली के सांचे में बना रही हूँ क्योंकि इडली के सांचे में बहुत जल्दी बन जाते हैं और ढोकले वाली प्लेट में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, इसमें 10 से 12 मिनट में पक जाएगा। तो एक बैच में 10 से 12 मिनट के लिए इडली के इसमें रख रही हूँ और ये प्लेटें ठंडी होगी जब तक मैं फिर ढोकले की प्लेट में रख दूँगी। तो ये देखिए मेरी बढ़िया सी सॉफ्ट ढोकले बनके तैयार हैं, वो भी इडली स्टैंड में बहुत ही tasty हैं। और मैंने इसमें लहसुन मिर्ची का पेस्ट भी बारीक कूट के डाल दिया था खलबत्ते में, तो ये बहुत ही tasty भी है। इसे अगर आप फ्राई नहीं भी करते हो तो एक्चुअली मेरे बच्चे क्या है वो जैसे ही बनते हैं तो फ्राई करने से पहले टेस्ट करना शुरू कर देते हैं। बहुत बढ़िया खमीर उठ गया था और बहुत ही अच्छी सॉफ्ट और स्पंजी बनी थी, मतलब बस हाथ लगाते से आपसे टूट रहे हैं ढोकले, इतने बढ़िया बने हैं। तो बस यहीं मैं ये एक बैच निकाल लेती हूँ ठंडे होने के बाद। और क्योंकि ये ठंडे हो रहे हैं तब तक मैंने जो ढोकले वाली प्लेट आती है इडली स्टैंड में, उसी में मेरा बाकी जो बचा बैटर था वो ढोकले बनाने के लिए रख दिया है। उस प्लेट में जो रखते हैं उसे सिकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो एक बैच में हमेशा ही ऐसा निकालती हूँ और दूसरे बैच को ढोकले की प्लेट में रख देती हूँ। तो चलिए अब इनको कर लेते हैं फ्राई। मैं वो पानी वाला तड़का नहीं लगाती हूँ, मेरे बच्चों को वो पसंद नहीं है। मैं तो सिंपल जैसे अपन पोहा कैसे फ्राई करते हैं वैसा फ्राई करती हूँ। हाँ, इसका जो फ्राई करने वाला सामान होता है उसमें मैं पानी ऐड कर लेती हूँ। तो बस यहाँ हम कर लेते हैं प्याज कट, मिर्ची कट और बढ़िया से बारीक चॉप करने के बाद हम लगा देते हैं हमारे ढोकले में तड़का। और जो ढोकले का बैटर था उसी में मैं सारी चीज़ पहले मिला चुकी हूँ, तो टेस्ट उसका बहुत यूनिक है, बहुत बढ़िया है। बस यहाँ तो फ्राई करना है, तो दे देते हैं हम राई का और कड़ी पत्ते का तड़का। तो तड़के से उसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। तो ये लीजिए, ये हमारी आ गई है तेल। और मैं बहुत कम ऑयल का यूज़ करती हूँ, ऑयल ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। और यहाँ जो मैंने मिर्ची और प्याज कट करके रखे हुए थे पहले से, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। उसका फ्लेवर पसंद है मेरे बच्चों को और वो बहुत शौक़ से खाते हैं, तो मैं उसी को डालना ज़्यादा पसंद करती हूँ। और वो मीठे पानी वाला उनको ज़्यादा पसंद नहीं है, तो फिर मैं वैसा नहीं बनाती हूँ, मैं ऐसे ही फ्राई करके उनको देती हूँ। तो वो बड़े चाव से खाते भी हैं, तो फिर इसी टाइप से बनाती हूँ। और अगर मुझे खाना होता है तो मैं थोड़े से अलग मीठे पानी का तड़का बना के तैयार कर लेती हूँ। तो बस यहाँ जो ये इडली स्टैंड से मैंने ढोकले निकाले हैं, उनको अब हम कर लेते हैं छोटे छोटे पीस में कट। और बहुत सॉफ्ट है, बस नाइफ़ लगा रही हूँ और बढ़िया से पीस हो रहे हैं। खाने में भी उतने ही tasty और healthy भी हैं, क्योंकि ये दाल चावल के बने हैं। समय ज़रूर लगता है, आपको एक दिन पहले इसकी प्रिपरेशन करनी होती है, पर स्वादिष्ट होते हैं, बहुत ही बढ़िया होते हैं। तो मैं तो बस संडे आता है उससे पहले इसकी प्रिपरेशन करके रख देती हूँ। ये मैंने जो ढोकले की प्लेट में रखे थे, ये भी मेरे पक्के तैयार हैं। थोड़ी देर में स्टीम हो जाएंगे ये भी। इनको सेकंड बार में फ्राई करूँगी, जब तक मैं एक बैच फ्राई करके और कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने डाल दिया है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच शक्कर, क्योंकि मैं पानी नहीं डाल रही हूँ तो दो चम्मच शक्कर कर दी मैंने। मेरा बैटर जो था उसमें अच्छे से खमीर उठ गया था तो थोड़ा सा खट्टा टेस्ट जाता था। बस यही ये मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी, ताकि ये पानी मेरे ढोकलों पे अच्छे से कोटेड हो जाए। और ये देखिए मेरे ढोकले बनके तैयार है। तो आइए अब हम इसको सर्व कर देते हैं। एक बार आप ऐसे तड़का लगा के देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, अच्छा लगता है, कुछ नया। नॉर्मली हम वैसा पानी तड़के वाला टेस्ट तो करते ही हैं, इस प्रकार से भी टेस्ट करके देखिए बहुत ही बढ़िया लगता है, अच्छा लगता है। तो चलिए अब हम कर लेते हैं इसको प्लेट में सर्व। तो ये लीजिए आज का मेरा गर्मा गर्म ढोकले तैयार है। इसको हम गार्निश कर देते हैं थोड़ी सी बारीक वाली सेव के साथ। चटनी मैंने बनाई है पर वो अभी तैयार होने में टाइम लग रहा था, तो मैंने नमकीन के साथ इसको तैयार कर दिया है। तो बस ये है। और फिर मुझे स्कूल भी जाना था तो यही मैंने टिफ़िन में भी ले गई हूँ। तो कर लेती हूँ मेरा टिफ़िन पैक। ये तो नाश्ता हो गया, सबको करवा दिया। और खाने में फिर मैंने खाना भी बनाया, ये नाश्ते में बनाए थे, पर बच्चे इसको इतने शौक से खा लेते हैं कि खाना फिर <laughs> अवॉइड ही करते हैं, स्किप कर देते हैं वो। तो बस यहाँ मैं कर लेती हूँ मेरा टिफ़िन पैक। साथ में मेरे यहाँ गर्मा गर्म अरबी की सब्ज़ी और चपाती भी बनी थी, पर मैं आज टिफ़िन में यही ले जाऊँगी। इसी के साथ मैं करती हूँ मेरे ब्लॉग को कंप्लीट।
मिलते हैं मेरे अगले ब्लॉग में। जय श्री कृष्णा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्णा, श्री।